कल हम लोग एक टेंडर भर रहे थे ना? कौन सा टेंडर था?
हेलो हेलो सर।
मैडम प्लीज अभी नहीं है ना।
ठीक है।
बिड, लिस्ट ऑफ बिड, यहाँ पे हम वो बिड नंबर को डाल देते हैं। ये देखेंगे तो फोर बाई टू का हमें यहाँ पे मिल रहा है। ये बिड नंबर है। ये बिड हम लोग पार्टिसिपेट करने के लिए जा रहे थे। प्रोडक्ट फोर बाई टू का था। हम लोगों ने ये कैटलॉग पब्लिश किया था। ये कौन सा बिड था? ये हमारा ये कस्टम बिड था। यदि याद होगा तो ये हमारा कस्टम बिड था, मैंने आप लोगों को बताया था। कस्टम बिड होने के वजह से हम लोगों ने ये प्रोडक्ट यूनिवर्सल कैटेगरी में अपलोड किया था। कहाँ से अपलोड किया था ये थोड़ा सा हम लोग पहले बता देते हैं। यहाँ पे क्लिक किया, बिड में गए, लिस्ट ऑफ बिड में गए, यहाँ पे जाके कंटेंट, एग्जैक्ट बिड सर्च और बिड नंबर को पेस्ट किया। यहाँ पे आगे पार्टिसिपेट पे क्लिक किए और सिलेक्ट कैटलॉग, और यहाँ से अपलोड न्यू प्रोडक्ट पे क्लिक किए और हम लोग एक नया कैटलॉग पब्लिश किए जो यूनिवर्सल कैटेगरी में पब्लिश हुआ। यदि वो कैटलॉग देखना चाहेंगे तो catalogue product search my offering. पर ये जेम का सर्वर डाउन होने की वजह से यहाँ दिख रहा था। अब ये पब्लिश्ड होके देखेंगे तो यूनिवर्सल कैटेगरी में ये कैटलॉग हमारा बन चुका है। छह हजार रुपया रेट डाला था हम लोगों ने, है ना। यहाँ पे आपको अलाउ नहीं कर रहा है लॉग इन की वजह से। तो ये देखो कैटलॉग, ये पिक्चर भी याद होगा हम लोगों ने डाला था, ये हम लोगों ने अपलोड किया था प्रोडक्ट। यहाँ तक क्लियर है सबको? कोई डाउट्स है? कोई डाउट्स है यहाँ तक में किसी को? चलो तो फिर ये टेंडर हम लोग भरना देखते हैं। कल हम लोगों ने प्रोडक्ट बिड और सर्विस बिड हम लोग, सॉरी बीओक्यू बिड और सर्विस बिड भरना देख लिया था। सेम बिड को हम फिर से सर्च करते हैं। अब इस कैटलॉग का अप्रूवल आ चुका है। जनरली अप्रूवल तुरंत आ जाता है, तो जेम के सर्वर के वजह से कभी कभार ये इश्यूज होते हैं। सिलेक्ट कैटलॉग, अब यहाँ पे देखेंगे तो कैटलॉग आ चुका है। इसका रेट हम लोगों ने 6000 डाला था तो यहाँ पे दिख रहा है। हम इसको करेंगे चूज दिस कैटलॉग। देखो ये कैटलॉग अप्रूवल होने के बाद आपको यहाँ पे आ जाएगा, तो इसको करेंगे चूज दिस कैटलॉग. आ गया सेम पहले की तरह। बाकी का प्रोसेस अभी तक आपने जो बीओक्यू बिड भरा, सर्विस बिड भरा, जैसा था वैसा ही यहाँ रिपीट होगा। फिर आई कंफर्म, सिर्फ इसमें एक नया है क्वांटिटी यू कैन फुलफिल, कोई भी क्वांटिटी आप यहाँ पे डाल दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इनक्रिप्ट एंड सेव।
हो गया, ये हमारा कंप्लीट। आगे का procedure will be same. Offer price, price आपको डालना है वन क्वांटिटी का, टोटल हंड्रेड क्वांटिटी है वो मल्टीप्लाई कर लेगा। अब ये प्राइस छह हजार डालना है ऐसा नहीं, आप उससे ज्यादा भी डाल सकते हैं, कम भी डाल सकते हैं। अब मुझे यहाँ पे फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड डालना है तो भी हम डाल सकते हैं। कैलकुलेट फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अकॉर्डिंगली होगा, ना कि सिक्स थाउजेंड के अकॉर्डिंगली। आप उससे कम या ज्यादा कोई भी डाल सकते हैं, वो कैटलॉग का प्राइस है। आपको जो भी ऑर्डर मिलेंगे, अब अब आप टेंडर कितने में कोट कर रहे हैं, fifteen lakh fifty thousand rupees में। इसके साथ हंड्रेड के साथ ये मल्टीप्लाई हो गया। Encrypt and save and okay. Same आगे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। देखो एक चीज, अब ये एमएसएमई कैटेगरी जो था अब ये नो हो गया, अब इसको आप यस नहीं कर सकते, ये बाय डिफॉल्ट डिसेबल हो गया। क्यों? क्योंकि मैं ओईएम नहीं हूं, मैं क्या हूं, रीसेलर हूं। यही टेंडर यदि एमएसएमई रिजर्व्ड होता, एमएसएमई प्रेफरेंस है तो हम भर पाएंगे टेंडर, पर ये टेंडर एमएसएमई रिजर्व्ड होता तो हम ये टेंडर भरने को नहीं दिया जाता, क्योंकि मैं इसको यस कर ही नहीं पाता और यस विदाउट यस किए हम ये टेंडर नहीं भर सकते थे। क्लियर है? कोई डाउट है तो बताओ। यहाँ तक में किसी को कोई डाउट्स है?
सर ये ओईएम वाला एक बार रिपीट कर।
ये एमएसएमई रिजर्व्ड नहीं है, प्रेफरेंस है, इसलिए हम ये टेंडर भर पाएंगे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि ये टेंडर रिजर्व्ड होता तो हम ये टेंडर नहीं भर सकते, क्योंकि यहाँ पे विदाउट यस किए हम आगे नहीं बढ़ पाते और विदाउट यस करके हम एज ए ओईएम टेंडर नहीं भर पाते। देखो यहाँ पे एडवाइजरी भी दे दिया है, यदि आप देखेंगे तो। क्लियर है? चलिए, तो एक प्रोडक्ट बिड हमें और भरना।